नमस्कार, मैं Sudhir Kumar Tripathi आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको मालूम है कि toppers I Q dot com की एक वेबसाइट है और toppers I Q dot com नाम का एक एप्लीकेशन भी है, उसे आप प्ले स्टोर से जाकर के अपलोड कर सकते हैं और वहां पर जाकर के जो डिफरेंट कोर्सेज हैं उसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। आपको पता है कि मैं आप लोगों को एक कोर्स, अ, लॉन्च किया है साइंस स्पेशल का, जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में आपके आते हैं क्वेश्चन, उसी से रिलेटेड। उसमें से physics का एक चैप्टर है जिसका नाम है sound. तो आइए आप लोगों को sound के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं कि sound है क्या। देखो, जब कभी भी आप sound की बात करते हैं तो आपके दिमाग में एक ही ख्याल आता है कि जो आवाज़ें आपको सुनाई देती हैं वही sound है। नहीं, मैं आप लोगों की आज गलतफहमी दूर करता हूं। जो सुनाई देता है वही sound नहीं है। बहुत सारी ऐसी भी sound हैं, बहुत सारी ऐसी भी ध्वनि है, आवाज़ है जो आपको सुनाई नहीं देती, फिर भी उसे हम sound बोलते हैं। और आप लोगों को पता होना चाहिए, जब कभी भी आपसे पूछा जाए कि sound क्या है, व्हाट इज द sound, तो आपको एक ही उत्तर आना चाहिए, sound is a wave. Sound क्या है? तो sound एक तरंग है। कौन सी तरंग है मैंने आपको बताया है वेव वाले चैप्टर में। Sound is longitudinal wave. Sound किस फॉर्म में चलती है? sound हमेशा चलती है कंप्रेशन और, अ, रेयरफैक्शन के फॉर्म में, क्योंकि यह एक अनुदैर्ध्य तरंग है। क्या sound को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है? यस, sound बिना माध्यम के संचरण नहीं कर सकती। Sound can not propagate without medium, यानी ध्वनि बिना माध्यम के संचरण नहीं कर सकती। अगर ध्वनि को एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो माध्यम आवश्यक है। माध्यम क्या चीज होती है? माध्यम का मतलब यह है कि जैसे मान लीजिए मैं आपके सामने हूं, मुझे यहां से मुखर्जी नगर से मान लो मुझे जीटीबी नगर जाना है, तो मुखर्जी नगर से जीटीबी नगर दिल्ली में जाना है तो हमें ऑटो लेना पड़ेगा। तो ऑटो हमारे चलने का साधन हो गया, माध्यम हो गया। यानी कोई भी चीज, कोई भी वस्तु एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है तो वो माध्यम के साथ जाती है। तो कुछ ऐसी भी वस्तुएं हैं जिसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन sound कभी भी बिना माध्यम के संचरण नहीं कर सकती। अब आपसे एक सिंपल सा प्रश्न है, उसका उत्तर बताइए। बताइए, क्या अगर मैं आपको चांद पर चिल्लाने के लिए कहूं और आपसे दूर पर कोई व्यक्ति हो उसको कहूं कि आप सुनिए, तो मुझे नहीं लगता कि आप सुन पाएगा दूसरा व्यक्ति। क्यों? क्योंकि चांद पर किसी भी प्रकार का कोई माध्यम नहीं होता, इसीलिए वह आपकी आवाज को नहीं सुन सकता। यानी कुल मिलाकर ऐसे कह सकते हैं कि ध्वनि की चाल निर्वात में शून्य होती है, यानी ध्वनि की चाल निर्वात में शून्य होती है। और ध्वनि की चाल सर्वाधिक कहां होती है? तो ध्वनि की चाल सर्वाधिक ठोस में होती है और न्यूनतम गैस में होती है। ऐसे क्वेश्चंस कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। सर्वाधिक कहां होती है? एल्युमिनियम में होती है। उसके बाद अगर एल्युमिनियम भी ऑप्शन में ना दिया हो तो क्या दिया होगा? तो ध्यान रखिएगा वो स्टील दिया होगा। तो कुल मिलाकर मैंने अभी आपको sound बताया, जो सुनाई दे वो भी sound है, जो नहीं सुनाई दे वो भी sound है। तो इसका मतलब ये होता है कि केवल सुनाई देने के आधार पर आप ये निर्धारित नहीं कर सकते कि ये sound है और ये sound नहीं है। तो हमारे कहने का एक बहुत सामान्य मतलब है कि sound एक ऐसी चीज है जिसे हम वेव कहते हैं। Sound is a wave. Sound चल सकती है, बिल्कुल चल सकती है, लेकिन sound बिना माध्यम के नहीं चल सकती। Sound can not propagate without medium. ध्वनि बिना माध्यम के संचरण नहीं कर सकती। अब आपको और जानना होगा, आप लोगों को मालूम होना चाहिए sound मैक्सिमम ठोस में चलती है और न्यूनतम कहां चलती है? गैस में चलती है। और ध्वनि निर्वात में शून्य होती है। और कौन से ठोस में सर्वाधिक होती है? तो उसका नाम है एल्युमिनियम। और न्यूनतम किसमें है? तो न्यूनतम गैस में होती है। तो मैं आइए इन्हीं बातों को आपको समझाता हूं और sound के कई पहलुओं से आपको अवगत कराता हूं। देखिए, इस पूरे चैप्टर में मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन दे ही दिया, sound क्या है, वेव है। sound, जब कभी भी मैं बात करूं sound क्या है, तो sound इज क्या? वेव। Sound इज वेव, यानी ध्वनि क्या है? तो ध्वनि एक तरंग है। एक सामान्य बात है, आप समझ सकते होंगे ध्वनि एक तरंग है। लेकिन ध्वनि के लक्षण क्या होते हैं? यानी जैसे मान लो मैं हूं, मेरा अपना एक लक्षण है, मैं एक टीचर हूं, मैं हमेशा नैतिक बातें करूंगा आपके सामने। मेरे बारे में अगर आपको जानना है तो नाम मत जानिए, लेकिन अगर आप कैरेक्टर जानते हैं तो आप मेरी स्वभाव को पहचान जाएंगे। ध्यान रखिएगा, ये सारे कैरेक्टर हैं आपके सामने। इसके अलावा sound का इकोनॉमिकल यूज भी होता है हमारी लाइफ में, हमारे जीवन में sound का इकोनॉमिकल यूज भी होता है। वो सोनार में होता है, रडार में होता है, कैसे होता है मैं सारी चीजें बताऊंगा। इसके अलावा जब sound चलती है तो तापमान का क्या प्रभाव होता है, प्रेशर का क्या इफेक्ट होता है, ह्यूमिडिटी का क्या इफेक्ट होता है, वो सारे प्रभाव को हम आपके सामने वर्णन करेंगे। तो चलिए बताते हैं आपको।
देखो बेटा, इसको सीधा समझो। अभी जो मैंने अभी आपको बताया है उन्हीं चीजों को मैं आपके सामने सीधा रिप्रेजेंट कर दिया हूं। देखो, ध्वनि एक कौन सी तरंग है? अनुदैर्ध्य तरंग है। सिंपल सी बात है। ध्वनि बिना माध्यम के संचरण नहीं कर सकती। कोई ना कोई माध्यम चाहिए, चाहे हवा हो, चाहे पानी हो, चाहे लकड़ी हो, चाहे लोहा हो, कोई ना कोई माध्यम तो चाहिए ही चाहिए। ध्वनि अधिक ठोस में व न्यूनतम गैस में चलती है, यानी सबसे ज्यादा ठोस में और मिनिमम कहां चलती है? गैस में। निर्वात में ध्वनि का वेग क्या होता है? शून्य होता है, क्योंकि वहां पर माध्यम नहीं पाया जाता। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने ये सारी बातें आपको एक एक करके समझाया था। और जानते हैं ध्वनि की अधिकतम चाल एल्युमिनियम में होती है, और बेटा अगर ऑप्शन में एल्युमिनियम ना दिया हो तो ध्यान रखिएगा स्टील दिया होगा। समझ में आई बात? ये देखो 6420 मीटर पर सेकेंड और 5900 मीटर पर सेकेंड आपके सामने है। तो यहां पर मैं आपको सिंपल वे में बताता हूं कि sound इज अ वेव, ध्वनि एक तरंग है और ध्वनि एक ऐसी तरंग है जिसे आप लोग लॉन्गिट्यूडनल वेव कहते हैं, यानी अनुदैर्ध्य तरंग मानते हैं। ध्वनि को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, बिना माध्यम के ध्वनि संचरण नहीं कर सकती। ध्वनि अधिकतम ठोस में चलती है, न्यूनतम गैस में चलती है। निर्वात में शून्य होती है ध्वनि की चाल, क्योंकि वहां पर माध्यम नहीं पाया जाता। ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। ध्वनि की चाल अधिकतम एल्युमिनियम में, और एल्युमिनियम ऑप्शन में ना दिया हो तो क्या होगा? स्टील। चलिए अब आपके सामने मैं एक एक लक्षण को समझाने जा रहा हूं, ध्यान से समझिएगा, समझ में आ जाएगा। देखो बेटा, ध्वनि के लक्षण, ध्वनि के लक्षण में दो लक्षण आपके सामने लिखे हुए हैं, ध्वनि की प्रबलता और तीव्रता। पहले इस चीज को समझने के लिए मैं आपको एक बात समझाता हूं, यहां पर ध्यान से देखिए। मान लो हमने यहां पर एक sound को प्रोड्यूस किया, हेलो, तो ये sound अब जा रही है, हेलो हेलो, यहां चली गई। अब बताओ, क्या यहां पर खड़े व्यक्ति को यह sound सुनाई दी? तो आपने कहा नहीं सर, यहां पर खड़े व्यक्ति को कैसे सुनाई दे? क्योंकि sound ए से चलकर बी तक ही तो गई है, आगे तो गई ही नहीं sound, तो उसको सुनाई कैसे देगी? बिल्कुल सही बात है। तो बेटा याद रखना, क्या यहां पर खड़े व्यक्ति को सुनाई देगी? बिल्कुल सुनाई देगी, लेकिन इसको सुनाई नहीं देगी। मैं अब आपको यहां एक बेसिक बात बताता हूं। अधिकतम विस्थापन को अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं, यानी maximum displacement of sound is known as amplitude. इसको हम ए से डिनोट करते हैं और मीटर के द्वारा मापा जाता है। अब आइए दूसरी तरफ बात करते हैं, ध्वनि का तेज होना या ध्वनि का धीमा होना, तेज होना, लो होना, हाई होना किस कैरेक्टर पर डिपेंड करता है? तो ध्वनि का तेज होना या धीमा होना किस पर डिपेंड करता है? इंटेंसिटी। और बेटा याद रखना, मैंने वेव वाले चैप्टर में फ्रीक्वेंसी बताया था। एक निश्चित समय में, एक निश्चित समय में किसी भी चीज का बार-बार होना आवृत्ति कहलाता है। और आवृत्ति का मात्रक क्या है? आवृत्ति का मात्रक होता है हर्ट्ज। ये आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, आवृत्ति का मात्रक बताइए, तो आपका उत्तर होना चाहिए हर्ट्ज। ध्यान रखिएगा। और जानते हैं, अब बात यह आती है कि ध्वनि का तेज व धीमा होना किसके कारण? तो ध्वनि का तेज व धीमा होना किसके कारण? तीव्रता के कारण। और बेटा याद रखना, ध्वनि के सभी लक्षण कहीं ना कहीं आवृत्ति पर निर्भर करते हैं। यानी अगर आवृत्ति बढ़ती है तो ध्वनि के कैरेक्टर भी बढ़ेंगे और आवृत्ति घटती है तो ध्वनि के कैरेक्टर भी घटेंगे। इतना तो क्लियर हो गया आपको। आगे बढ़ते हैं। ध्वनि की प्रबलता आयाम पर निर्भर करती है, यानी जब आप किसी भी sound को बहुत दूर तक पहुंचाना चाहते हैं, लोग नहीं कहते बहुत शोर हो रहा है दूर में, मतलब आप तक वो शोर सुनाई दे रहा है, लाउड sound होगा तभी ना वो sound आपको सुनाई दे रही है। आवाज में दम है तो दूर तक जाएगी और आवाज में दम नहीं है तो दूर तक नहीं जाएगी। अब जरा यहां देखिए आप, यहां से sound उत्पन्न हुई तो देखो दूर तक जाएगी ये, तो इसका मतलब यह हुआ कि लाउडनेस किस पर डिपेंड करता है, यानी प्रबलता। आवाज में दम कब आएगा? जब उसमें आयाम आएगा या एम्पलीट्यूड आएगा। समझ में आई बात? ध्यान रखना। और बेटा एक बात याद रखना, इसको मैं इधर करता हूं, हां ध्यान से देखो, ध्वनि की तीव्रता और प्रबलता, एक सेकंड, हम्म, ध्वनि की तीव्रता और प्रबलता किससे मेजर की जाती है? डेसिबल से। ये देखो लिखा हुआ है डेसिबल, और बेटा इसको हम डीबी से डिनोट करते हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ये बताइए डेसिबल किससे संबंधित है? तो डेसिबल रिलेटेड टू sound, यानी डेसिबल ध्वनि से संबंधित होता है, डेसिबल sound से रिलेटेड होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। इस पूरी बात में आपको दो तीन चीजें समझ में आई होंगी। ध्वनि के सभी लक्षण, तीव्रता, ध्वनि के सभी लक्षण आवृत्ति पर निर्भर करते हैं, पहला चीज। दूसरा जानिए, ध्वनि के जितने भी लक्षण हैं वह सभी आवृत्ति पर निर्भर करेंगे और ध्वनि की तीव्रता आवृत्ति पर निर्भर करती है, और sound का तेज होना और sound का धीमा होना भी किस पर निर्भर करता है? तो उसका नाम है क्या? तीव्रता। और हां, अधिक ध्वनि के अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं, और आयाम को हम मीटर से मापा जाता है और आयाम को हम ए से इंगित करते हैं। आयाम को ए से इंगित किया जाता है और मीटर के द्वारा इसे मापा भी जाता है, यह भी आपको याद रखना होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। ध्वनि की तीव्रता और प्रबलता डेसिबल के द्वारा मापी जाती है। डेसिबल हमारे जीवन में भी उपयोगी है, कैसे अभी अभी बताते हैं आपको। और बेटा ध्वनि अगर दूर तक जा रही है तो किस पर निर्भर करती है? आयाम पर निर्भर करती है। चलिए अगला चलते हैं। हाँ, ध्यान से देखो, बहुत आसान। बताओ, जब आप किसी के कान में किसी से बुराई करते हैं, मान लीजिए किसी के कान में आप किसी की बुराई करते हैं तो आप फुसफुसाते हैं, तो बताइए वो फुसफुसाहट जो होती है वह कितने डेसिबल होती है? तो बेटा याद रखना उसका डेसिबल होता है 15 से 30 डेसिबल। अगर आप सामान्य बातचीत करते हैं, किसी से हालचाल लेते हैं, और भाई साहब क्या हाल है, कैसे हैं आप, बहुत दिनों से आपसे मुलाकात नहीं हुई, तो उस सामान्य बीच बातचीत की ध्वनि कितनी होती है? 45 से 60 डेसिबल, ठीक है। और हां, अगर बेटा आप ट्रैफिक में फंस जाएं तो देखिएगा बहुत तरीके की आवाजें आती हैं, तो उस ट्रैफिक का एवरेज sound कितना डेसिबल होता है? तो वो होता है 80 डेसिबल, ठीक है। और जो आप कान में ईयरफोन लगाते हैं और जो डीजे लगा के ढिच्चक ढुच्चक करते हैं, उन सब चीजों की sound काफी खतरनाक लेवल पे होती है, 105 से 110 डेसिबल। यानी आपके कान के लिए अधिकतम ध्वनि जो अच्छी है वो कितनी होनी चाहिए?
80 डेसिबल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, पहली चीज। दूसरा जानते हैं, मनुष्य अधिकतम सुन कितना सकता है? 120 डेसिबल सुन सकता है। इससे ज्यादा मनुष्य सुनेगा तो कान के पर्दों के चीथड़े उड़ जाएंगे, ध्यान रखिएगा। और हवाई जहाज और जेट की ध्वनि इतनी खतरनाक होती है, इसीलिए उसके बगल में खड़ा हुआ व्यक्ति भयानक हेडफोन लगा के खड़ा होता है ताकि सामने वाले व्यक्ति को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना हो। तो अगर आप किसी के कान में फुसफुसा रहे हैं तो उसके लिए आपके पास में कितनी sound होती है? 15 से 30 डेसिबल। नॉर्मल टॉकिंग के लिए 45 से 60 डेसिबल। जब आप ट्रैफिक में फंसते हैं तो आप 80 डेसिबल है। और बेटा कान के लिए अच्छी ध्वनि 80 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। और डीजे और ईयरफोन की sound 105 से 110 डेसिबल। और मैक्सिमम हियरिंग कैपेसिटी कितनी होती है तो ध्यान रखिएगा 120 डेसिबल। और जो एरोप्लेन उड़ता है उसका 150 से 170 डेसिबल के आसपास होता है। तो इसीलिए जो आपके लिए अच्छा है उसी का उपयोग करिए, ज्यादा तेज मत बोलिए, धीमे बोलने का प्रयास करिए। चलिए अगला चलते हैं। हाँ, आवाज पतली भी होती है, आवाज मोटी भी होती है। ज्यादातर लड़कियों की आवाज पतली होती है और लड़कों की आवाज मोटी होती है। कभी भी ध्यान रखिएगा, इस संसार में आपको मालूम होगा सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है, तो आपने कहा सर सबसे महत्वपूर्ण चीज है आवृत्ति या फ्रीक्वेंसी। यानी जिस भी आवाज में फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी उसका तारत्व भी ज्यादा होगा, और जब तारत्व ज्यादा होगा तो आवाज पतली होगी, और तारत्व कम होगा तो आवाज मोटी होगी। अब आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, बताइए तारत्व किस पर निर्भर करता है? तो तारत्व किस पर निर्भर कर रहा है? देखिए तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है, यानी sound के सभी कैरेक्टर किस पर निर्भर करते हैं? तो sound के सभी कैरेक्टर आवृत्ति पर निर्भर करते हैं, फ्रीक्वेंसी पर आधारित होते हैं। और जानिए, उच्च तारत्व पतली आवाज, और हां निम्न तारत्व मोटी आवाज, मतलब जिसका पिच हाई होगा उसकी आवाज पतली होगी, जिसका पिच लो होगा उसकी आवाज मोटी होगी। लड़कियों की पिच हाई होती है, इसीलिए उनका जो आवाज है वो पतली होती है। और जान लीजिए आप लोग, मच्छर की आवाज जो आपके कान के आसपास ऊं करती है, वो आवाज भी बहुत हाई पिच होता है। तो सोच सकते हैं आप, जिस तरीके से कान के पास आके मच्छर इरिटेट करता है, वैसे ही लड़कियों की sound भी आपको इरिटेट करती है। तो ये एक सामान्य घटना है, ध्यान रखिएगा। तो बेटा आवाज का पतला व मोटा होना, श्रिल आर ग्रेव होना किस पर डिपेंड करता है? तो सिंपल उत्तर होगा क्या? तारत्व पर निर्भर करता है। यानी ध्वनि का आपको मालूम होना चाहिए तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है। उच्च तारत्व पतली आवाज, निम्न तारत्व मोटी आवाज, और ध्वनि का पतला व मोटा होना तारत्व के कारण होता है। महिला की ध्वनि पतली जबकि पुरुष की ध्वनि मोटी होती है, क्योंकि जब हाई पिच होगा तो देखिए फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी और जब लो पिच होगा देखिए फ्रीक्वेंसी कम होगी। तो जब कभी भी पतली आवाज और मोटी आवाज की बात आए तो आप केवल और केवल तारत्व याद रखेंगे और आपको कुछ भी याद नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, क्वालिटी। मान लीजिए एक कमरे में आप सो रहे हैं, दूसरे कमरे में कोई व्यक्ति आया और उसने गाना शुरू किया। आपने कहा लगता है सोनू निगम आए। थोड़ी देर में एक आवाज और आई, तो आपने कहा लगता है सोनू निगम आए हुए हैं। तो कुमार सानू और सोनू निगम दोनों को आपने पहचान लिया, कैसे? क्योंकि दोनों की फ्रीक्वेंसी अलग-अलग है। और बेटा याद रखना, आपकी मम्मी बुलाएँ या पापा, सिस्टर बुलाएँ या ब्रदर, या कोई फोन आया और उधर से कहे हेलो कैसे हो, तो आपने क्या कहा? हाँ हाँ आपकी आवाज को मैं कैसे भूल सकता हूं। तो बताइए उस आवाज को आप पहचान कैसे गए? क्योंकि आप उस फ्रीक्वेंसी को पहचानते हैं, आवृत्ति को पहचानते हैं। तो जो ध्वनि में अंतर है, हारमोनियम बजे तो पहचान जाओगे, ढोल बजे तो पहचान जाओगे, कोई भी आवाज हो आप पहचान जाते हो। तो ध्वनि के किस लक्षण के कारण आप पहचान जाते हैं? तो उस लक्षण का नाम है क्या? क्वालिटी। तो क्वालिटी किस पर डिपेंड करती है? फ्रीक्वेंसी, गुणता आवृत्ति पर निर्भर करती है। और ध्वनि में अंतर गुणता के कारण प्रदर्शित होता है। यानी जो भी अंतर चाहे आपकी आवाज में हो, चाहे आपकी सिस्टर की आवाज में, चाहे ब्रदर की आवाज में, चाहे फादर या मदर की आवाज में, समझ जाइए उसमें जो अंतर प्रस्तुत होता है, ऊँट चिल्लाए या कुत्ता, शेर दहाड़े या कोई भी, आप सभी sound को बहुत आसानी से पहचान जाते हैं। उसका मुख्य कारण क्या है? तो आप जानते हैं क्वालिटी, गुणता। आवाज में अगर अंतर जानना है तो sound का कौन सा करेक्टर, तो आप जानते हैं उसका नाम है क्या? गुणता।
चलिए बेटा आगे जानते हैं। ये देखो इधर ध्यान से, अभी सब समझ में आ जाएगा। अब एक प्रश्न है आपसे, शायद आप कभी पहाड़ों पर गए होंगे। अगर आप पहाड़ों पर गए हैं तो आपको मालूम होगा पहाड़ों पर जाने से आपको क्या होगा। कुछ नहीं, किसी न किसी के साथ जाएंगे आप। जब आप पहाड़ों पर जाते हैं तो आपने देखा होगा जब आप चिल्लाते हैं टीना रीना, तो आपको आवाज आती है टीना रीना, इस टाइप की आपकी आवाज आती है। तो मालूम है इसका मतलब क्या होता है? इसका सिर्फ एक ही मतलब है, वो मतलब आप समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं reflection of sound, echo. Echo मतलब गूंजना, आवाज का गूंजना, समझे बात को? तो अब आपको यह प्रश्न है यहां पर कि ऐसी कौन सी दूरी पर खड़े हो जाएं जहां पर हमको आवाज बढ़िया से गूंजती हुई सुनाई दे। तो बेटा याद रखना वह दूरी होगी क्या, 16.8 से 17.2 मीटर के बीच। देखो एक व्यक्ति ये है, ठीक है, इसने क्या किया, ताली बजाया, तो ताली की आवाज पहले यहां गई, फिर टकरा करके इसके कान में सुनाई दी। तो पहली बार भी तो सुनाई दी होगी और दूसरी बार भी सुनाई दी। तो बताओ इसको एकदम बढ़िया वाला इको सुनने के लिए इस यहां से इसकी दूरी कितनी होनी चाहिए, तो 17 मीटर होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। मतलब बहुत साफ है, समझ रहे होंगे। प्रतिध्वनि परावर्तक तल से निर्धारित होती, यानी यहां से, क्योंकि यहां से रिफ्लेक्ट हो रहा है sound, इसीलिए पता चलेगा। और सुनो, इको वहीं बनता है जहां पर क्षेत्रफल बहुत बड़ा होता है। पहाड़ों पर चिल्लाते रहो टीना टीना टीना, आपको बार-बार आवाज गूंज करके आपके कान में सुनाई देगी, तो समझ जाइएगा कि अब इको बढ़िया वाला बन रहा है। तो बेटा आपको किस स्थान पर खड़ा होना है अच्छे से अच्छा इको सुनने के लिए, तो आपको 17 मीटर की दूरी पर खड़े होना है अच्छे से अच्छा इको सुनने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है मल्टी रिफ्लेक्शन। आप कभी ना कभी फिल्म देखने गए होंगे हॉल में। आज से कई साल पहले जब लोग फिल्म देखने जाते थे तो काफी हैरान परेशान हो जाते थे। इतना ज्यादा हैरान परेशान हो जाते थे कि आप सोच भी नहीं सकते। यानी आजकल जब हॉल में जाइए तो वहां पर डॉल्बी शब्द लिखा होता है। कौन सा शब्द लिखा होता है, ध्यान से देखिए, डॉल्बी सिस्टम लिखा होता है।
देखो, हम अगर एक बार बोलें और आपको एक ही बार सुनाई दे तब तो आपका कान बड़ा राहत महसूस करेगा, लेकिन अगर हम एक बार बोलें और हमारी आवाज आपको कई बार सुनाई दे, जैसे आप मान लीजिए आप किसी फिल्म को देखने गए हैं, मान लो आप शोले फिल्म देखने गए हैं, और जब आप शोले फिल्म देखने जाते हैं तो आपने देखा होगा वहाँ अगर वो चिल्ला रहा है कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊँगा, तो मान लीजिए वो ये कहता है कि कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊँगा, वो चिल्ला रहा है और आप को बार बार, वो कुत्ते का खून तो एक बार पी रहा है और आप कई बार पी रहे हैं, तो समझ जाइएगा ये हॉल आपको डिस्टर्ब करने वाला है। यानी इसीलिए आजकल हॉल में या जो मल्टीप्लेक्स हॉल्स होते हैं जहाँ फिल्में चलती हैं वहाँ पर डॉल्बी डिजिटल सिस्टम होता है, ताकि आपको एक ही डायलॉग एक बार सुनाई दे, ना कि बार बार गूंजे कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊँगा, कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊँगा, कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊँगा। ध्यान रखिएगा, इसीलिए कुत्ते का खून आपको सिर्फ एक बार पीना है, क्योंकि धर्मेंद्र ने भी एक बार पिया था, तो इसीलिए आपको अगर एक बार पीना है तो डिजिटल सिस्टम वाले हॉल में ही आपको फिल्म देखनी होगी। क्यों? क्योंकि बेटा बार बार वो आवाज टकरा टकरा करके वापस लौटती है, कभी उधर से टकराएगी, कभी उधर से टकरा करके वापस। इसी को कहते हैं कई बार रिफ्लेक्ट होने का मतलब मल्टी रिफ्लेक्शन से मतलब होता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। देखो, डॉल्बी का अर्थ होता है ध्वनि का अवशोषण। मान लीजिए आप किसी हॉल में बैठे हैं, अगर वो हॉल खाली है तो आपको दिक्कत होगी, अगर वो हॉल भरा है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि उस हॉल में जो आदमी लोग हैं, जो व्यक्ति हैं, वो ध्वनि को अवशोषित कर लेंगे ज्यादा ज्यादा। तो इसीलिए डॉल्बी डिजिटल सिस्टम का उपयोग किया जाता है। और सुनो, हॉल की दीवारों को खुरदुरी ध्वनि के अवशोषण हेतु बनाया जाता है। आप कभी भी किसी भी हॉल में जाइएगा फिल्म देखने के लिए, वहाँ पर देखिएगा लकड़ी के खांचे बने होते हैं हॉल में, या तो फिर वह दीवारें रफ बनाई जाती हैं, क्योंकि जो स्मूथ दीवारें होंगी, स्मूथ यानी चिकनी दीवारें होंगी, वह क्या करेंगी, वह रिफ्लेक्ट करेंगी, ताकि आपको sound कई बार सुनाई दे और आप इरिटेट हो जाएँ। और सुनो बेटा, एक बात और मैं आपको यहां पर बहुत सिंपल बताना चाहता हूं। मान लीजिए आप किसी हॉल में हैं थोड़ी देर के लिए, मान लीजिए आप किसी हॉल में हैं और आपको आवाज अच्छी सुननी है, तो मल्टी रिफ्लेक्शन जरूरी भी है। मल्टी रिफ्लेक्शन न्यूनतम कितना होना चाहिए? 0.8 सेकेंड। और बेटा याद रखना, अगर ये मल्टी रिफ्लेक्शन पीरियड क्या हो गया, 0.9 तो sound ओवरलैप करने लगेगी। ओवरलैपिंग, कुत्ते में तेरा खून पी जाऊंगा, बसंती नाच, कुत्ते में तेरा कुत्ते नाच, बसंती कुत्ते। आपका दिमाग खराब हो जाएगा कि कुत्ता नाच रहा है कि बसंती नाच रही है। नाच तो बसंती रही है लेकिन कुत्ता क्यों सुनाई दे रहा है। तो सुने, समझ में आई बात, sound ही ओवरलैपिंग होने लगेगी। और सुनो, किसी भी हॉल में अगर मल्टी रिफ्लेक्शन पीरियड जीरो हो गया तो वह हॉल गुंजनहीन हॉल हो जाएगा। यानी आप चाहे कुत्ते का खून पीजिए, चाहे आप बसंती नचवाइए, कोई दिक्कत नहीं होगी। सामने वाला व्यक्ति कुछ समझ नहीं पाएगा किसकी आवाज है, आप तक आवाज ही नहीं आ पाएगी। समझे बात को? इसीलिए अगर मल्टी रिफ्लेक्शन पीरियड इज जीरो तो हॉल क्या हो जाता है, डेड हो जाता है। और ओवरलैपिंग ऑफ sound और कंपलसरी कितना होना चाहिए, 0.8। इसीलिए कभी भी फिल्म देखने जाएं तो वहां एक बोर्ड लगा होगा डॉल्बी डिजिटल सिस्टम का, उस बोर्ड को आप जरूर देखें, वरना आपको दिक्कत हो सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, चलिए अनुनाद पहले जान लेते हैं। आपने एक फिल्म देखी होगी जिसका नाम है कुंफू हस्ले। उसमें एक महिला चिल्लाती है और लोगों के चीथड़े उड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि बेटा याद रखना, तानसेन गाते थे तो दिए जल जाते थे, तानसेन गाते थे तो कांच टूट जाते थे। आपने सुना होगा, कभी ना कभी तो सुना होगा। तानसेन गाते थे तो बारिश हो जाती थी। तो ऐसा क्या होता था कि तानसेन गाते थे तो बारिश हो जाती थी? क्योंकि तानसेन जब गाते थे तो रेजोनेंस उत्पन्न हो जाता था, अनुनाद उत्पन्न हो जाता था, इसीलिए ऐसा होता। एक बार क्या हुआ, इंग्लैंड की बात है, इंग्लैंड में एक आर्मी गुजर रही थी पुल के ऊपर से, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते हुए, मार्च करते हुए। तो उसकी फ्रीक्वेंसी तो बढ़ घट रही थी, लेकिन पुल की फ्रीक्वेंसी सिमिलर थी। तो क्या हुआ, जैसे ही पुल की फ्रीक्वेंसी और उस व्यक्ति की फ्रीक्वेंसी मैच करी, पुल टूट गया, क्योंकि उस समय रेजोनेंस उत्पन्न हो जाता है। और बेटा याद रखना, कहीं पर भी मिसाइल गिरे तो सबसे ज्यादा नुकसान गोले बारूद से नहीं होता, होता है तो किससे? ध्यान रखना, रेजोनेंस से। 50-50 किलोमीटर दूर जब कोई बच्चा रोता है, आपने सुना होगा, तो और जब कांच टूट जाए तो समझ जाइए अनुनाद उत्पन्न होता है। और बेटा याद रखना, इस संसार में जितनी भी चीजें हैं सब में अपनी फ्रीक्वेंसी है। आप में भी फ्रीक्वेंसी है, हम में भी फ्रीक्वेंसी है, सभी में फ्रीक्वेंसी है। जब दो आवृत्तियां आपस में समान होती हैं तो क्या उत्पन्न होता है? अनुनाद उत्पन्न हो जाता है। तो ध्यान रखना, किसी भी जगह पर जाएं तो अपनी फ्रीक्वेंसी को दूसरों से ना मिलाएं, वरना किसी न किसी को टूटना निश्चित हो जाएगा। और इसीलिए आपने देखा होगा तानसेन की आवाज में इतनी भयानक फ्रीक्वेंसी है कि वह किसी को भी ब्रेक कर सकते हैं। अच्छा, अब मैं आपको यह बताने जा रहा हूं बेटा कि देखो 20 हर्ट्ज से कम तो अपश्रव्य ध्वनि तरंग, 20 हर्ट्ज से 20,000 के बीच तो श्रव्य। देखो श्रव्य का मतलब सुनाई देना, अपश्रव्य का मतलब नहीं सुनाई देना, ठीक है। और 20,000 हर्ट्ज से अधिक पराश्रव्य। तो सुनो, आपको पता होना चाहिए हम केवल और केवल कौन सी sound सुन सकते हैं 20 से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच। ये वाली जो sound है 20 से लेके बीस, 20 हर्ट्ज से कम, लेस देन वाली, यह भूकंप के समय उत्पन्न होती है। यानी भूकंप के समय यह sound उत्पन्न होती है, लोगों को पता भी नहीं चलता और यह उत्पन्न होती है। और इसका हमारे जीवन में काफी उपयोग है। 20 हर्ट्ज से कम वाली जो sound होती है वो हम नहीं सुन पाते, लेकिन 20 हर्ट्ज से 20,000 के बीच की sound को हम बड़ी ही आसानी से सुन लेते हैं। आसान है, आसान तरीके से समझ रहे होंगे आप लोग। चलिए, तो बेटा कौन-कौन सी sound हमको सुनाई देती है? केवल 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच। चलिए मैक नंबर जान लेते हैं। देखो मैक नंबर क्या है? वस्तु की चाल और ध्वनि की चाल, यानी वस्तु की चाल को ध्वनि की चाल से डिवाइड कर दीजिए, मैक नंबर निकल आएगा। सुनो, बहुत ज्यादा मत जानो यहां पर। मैक एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, इन्होंने कहा मान लीजिए 20,000 हर्ट्ज से ऊपर है तो हम कैसे मेजर करेंगे? तो बेटा ध्यान रखना, अगर मैक नंबर 1 है, मतलब 1 से कम है, तो सबसोनिक ध्वनि, ट्रांसोनिक होती है मैक 1 से, मैक नंबर अगर 1 होता है तो, और 1 से अधिक होगा और 5 से कम होगा तो सुपरसोनिक। तो अब आपसे यह क्वेश्चन पूछा जाता है यहां पे कि सुपरसोनिक, आपको मालूम है हमारे देश में एक मिसाइल है जिसका नाम ब्रह्मोस है, वह सुपरसोनिक मिसाइल है। तो बेटा याद रखना, supersonic, subsonic, hypersonic sound wave को किससे मेजर करते हैं? तो ध्यान रखना उसका नाम है क्या? मैक नंबर। यानी सुपरसोनिक, ट्रांसोनिक, ये सारी sound को मेजर करते हैं, हम हर्ट्ज से मेजर नहीं करते, किससे मेजर करते हैं? तो नाम है क्या? मैक नंबर के द्वारा इसको मेजर किया जाता है। ये एक सामान्य घटना है। आइए आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, आप लोगों ने कभी ना कभी सोनार का नाम सुना होगा। टाइटेनिक जहाज कभी नहीं डूबता, वो प्रेम कहानी आपके सामने कभी नहीं आती जो प्रेम कहानी आपने टाइटेनिक फिल्म में देखा। आपको मालूम है टाइटेनिक जहाज कभी नहीं डूबता अगर उस टाइटेनिक में सोनार लगा होता, लेकिन उस समय तक खोज नहीं हुई थी सोनार की। सोनार का फुल फॉर्म क्या है? sound नेविगेशन एंड रेंजिंग, मतलब दूर 25 किलोमीटर दूर से पता कर लेता है सामने कोई पहाड़, बर्फ का पहाड़ तो नहीं है, सामने कोई पहाड़ तो नहीं है, समुद्र में कितनी गहराई है, इन सभी चीजों की जानकारी सोनार के माध्यम से लगाया जा सकता है। समुद्र की गहराई तक मापने का। और आपको मालूम है टाइटेनिक जहाज इसीलिए डूबा क्योंकि एक वो आइस यानी बर्फ के बहुत बड़े पहाड़ से टकरा गया था और उस जहाज में छेद हो गया था। तो बेटा याद रखना, अगर सोनार लगा होता तो 25 किलोमीटर दूर से पता चल जाता और वह अपनी गाड़ी को मोड़ लेता, यानी अपनी जहाज को मोड़ लेता और यह एक्सीडेंट नहीं हो पाता। ये एक सामान्य बात है। और सुनो, चमगादड़ और डॉल्फिन पराश्रव्य ध्वनि तरंग का उत्पन्न करते हैं। देखो ये सोनार है, सोनार लगा होता है। सोनार क्या होगा, पहले पहले वो पराश्रव्य ध्वनि तरंग को भेजेगा और पता चल जाएगा कितना दूरी है, यानी डेप्थ मालूम हो जाएगी, गहराई मालूम हो जाएगी। हवाई जहाज, उसके पानी वाले जहाज के निचले हिस्से में ऐसा कुछ लगा होता है जो आप लोगों को मालूम होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा। अब मेरी बात को ध्यान से सुनो। पराश्रव्य ध्वनि तरंग यानी सोनार में कौन सी ध्वनि तरंग होती है? तो सोनार में पराश्रव्य ध्वनि तरंग का उपयोग किया जाता है। देख लीजिए, पराश्रव्य ध्वनि तरंग का उपयोग। और हां, चमगादड़ और डॉल्फिन पराश्रव्य ध्वनि तरंग उत्पन्न करते हैं। आपको मालूम है चमगादड़ रात में रात में भी उड़ सकता है। क्यों? क्योंकि चमगादड़ में ध्वनि तरंग उत्पन्न करने की क्षमता होती है, उत्पन्न करता है, वहां से टकराती है, उसको सुनाई देती है, वो दूरी को नाप लेता है और वो वहां तक पहुंच जाता है। तो चमगादड़ अपनी आंखों की जगह पर कौन सी तरंगों का उपयोग करता है? पराश्रव्य तरंगों का उपयोग करता है। कौन सा ऐसा जानवर है जो पराश्रव्य तरंगों को उत्पन्न कर सकता है? तो आप ध्यान रखिएगा, डॉल्फिन और दूसरे का नाम है क्या? चमगादड़। समझे बात को? चमगादड़ अपनी आंखों के स्थान पर पराश्रव्य ध्वनि तरंग का उपयोग करता है जो कि ध्वनि के परावर्तन पर निर्भर करती है। सिंपल सी बात है, पराश्रव्य तरंगों का कई जगह उपयोग होता है।
अब देखो, जैसे मान लो हम कहीं जा रहे हैं, रास्ते में बारिश होने लगी तो डेफिनेटली हम कहीं रुक जाएंगे। मान लो हम कहीं जा रहे हैं, तो मान लो हम कहीं जा रहे हैं, रास्ते में कुछ आ गया तो भी रुक जाएंगे। इसका मतलब यह हुआ कि जब आप चलते हैं तो रास्ते में व्यवधान आते हैं। उसी तरीके से जब sound चलती है तो देखिए घनत्व, दाब, ताप और आर्द्रता का क्या प्रभाव होता है। क्या हम दाब बढ़ाएंगे तो ध्वनि बढ़ जाएगी, क्या हम ताप बढ़ाएंगे तो ध्वनि बढ़ जाएगी। तो देखिए ध्वनि के चलने में इधर से आराम से समझिए बेटा, याद रखना, मान लो ये एक सर्किल है, मान लो ये सर्किल है, अब ये ए सर्किल है और ये क्या है, बी सर्किल है, ध्यान देना। अब कोई भी sound हमने यहां पे प्रोड्यूस किया, हेलो हेलो, तो चलने में कहां दिक्कत हुई इसको, बी में, क्योंकि इसका घनत्व तो ज्यादा है। तो इसका मतलब यह हुआ कि ध्वनि की चाल और घनत्व में विपरीत संबंध होता है। ध्वनि की चाल और घनत्व में विपरीत संबंध होता है, मतलब घनत्व बढ़ेगा तो ध्वनि की चाल घटेगी, ध्वनि की चाल बढ़ेगी तो घनत्व घटेगा। घनत्व मतलब घना, घना मतलब जानते हो, घनत्व बढ़ने पर ध्वनि की चाल घट जाएगी और घनत्व बढ़ने पर ध्वनि की चाल घट जाएगी और घनत्व घटने पर ध्वनि की चाल बढ़ जाएगी। सामान्य बात है। इसका मतलब यह हुआ, और हां एक चीज और याद रखना बेटा, ध्वनि की चाल पर दाब का कोई प्रभाव नहीं होता। मतलब घनत्व का प्रभाव तो होता है ध्वनि की चाल पर, लेकिन दाब का कोई प्रभाव नहीं होता। आप चाहे जितना प्रेशर उत्पन्न कर दीजिए, कभी भी नहीं प्रभाव पड़ता ध्वनि की चाल पर। आगे चलते हैं, देखो टेम्परेचर, और हां एक चीज और बताता हूं, इधर देखो लिखा हुआ है साफ साफ, नियत ताप पर ध्वनि की चाल पर दाब का कोई प्रभाव नहीं होता। अच्छा, किसी भी चीज को गर्म करिए तो क्या होता है, फैलती है या सिकुड़ती है? तो हम कहेंगे फैलती है। और बेटा जब कोई चीज फैलेगी तो उसका घनत्व तो घटेगा या उसका घनत्व तो बढ़ेगा। तो मैं कहूंगा जब कोई चीज फैलती है तो उसका घनत्व बढ़ता है, और घनत्व बढ़ता है तो ध्वनि की चाल क्या हो जाती है? घट जाती है। तो बेटा याद रखना, अगर आप तापमान बढ़ाते हैं तो ध्वनि की चाल क्या हो जाती है? क्योंकि क्योंकि आप जब तापमान बढ़ाएंगे तो घनत्व घटेगा, और घनत्व घटेगा तो स्पीड क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। इसका मतलब यह हुआ कि जब भी आप ध्वनि की चाल, यानी जब भी आप तापमान बढ़ाएंगे, temperature increases, then speed of sound also increases. तापमान बढ़ाने पर ध्वनि की चाल भी बढ़ जाती है। समझ में आ गई होगी बात हमारी। तो देखो बेटा, 0.61 बढ़ाइए तो ध्वनि की चाल भी बढ़ जाती है, यानी इतना टेम्परेचर बढ़ाने पर 0.61 ऐसा हो जाता है। और सुनो, वायु की आर्द्रता बढ़ने पर, आर्द्रता मतलब पानी की मात्रा, आर्द्रता बढ़ने पर ध्वनि की चाल बढ़ जाती है, यानी आर्द्रता बढ़ने पर ध्वनि की चाल बढ़ जाती है। ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए आज के लिए इतना ही रखेंगे। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू। बंद।